Good morning friends, आज ग्रामर डे 28, 28 नंबर का ग्रामर डे है और आज हम ग्रामर के बारे में कुछ बढ़िया सा सीखेंगे। यस, लास्ट वाली क्लास में हम passive Voice के बारे में कुछ बात कर रहे थे, थोड़ा सा उसको और रिवाइज कर लेते हैं और डिटेल में चल देते हैं और फिर आगे की बात करेंगे। चलिए, तो हम बात कर रहे थे passive Voice की कि passive Voice क्या है, है ना, जो भी उसके रीजंस थे या क्या थे, देखो क्या क्या है हम देख रहे थे उसमें कि passive Voice आखिर होते क्या है। ये एक नॉर्मल जनरल क्वेश्चन है जो सबके दिमाग में आता है कि ये passive Voice जो है वो है क्या, या पैसिव जो हमें समझ में क्यों नहीं आते। कोशिश तो बहुत की पर कोशिश की ही नहीं शायद, है ना, या पैसिव बनाए ही क्यों गए, आखिर क्या कारण है भैया, है ना। <coughs> क्या टेंस से काम नहीं चल पा रहा था? इतने कठिन टेंस बना दिए, क्या टेंस से काम नहीं चल पा रहा था जो passive Voice बनाने पड़े? इन सब प्रश्नों के उत्तर आगे देखते चलते हैं। कुछ हमने पिछली क्लास में भी देखे थे कि पैसिव, हाँ, और एक और क्वेश्चन है कि passive Voice को passive Voice क्यों कहा जाता है और passive Voice और active voice में डिफरेंस क्या है। active voice मतलब टेंस, ये समझ लो active Voice टेंस का बाहर का नाम है और घर का नाम है टेंस, है ना। चिंकू पिंकू रिंकी टिंकी, है ना, गोलू सोलू मोलू टोलू, जो भी नाम हम रखते हैं घर के वो समझ लो टेंस, और बाहर का जो नाम है वो है active voice. मतलब दोनों एक ही व्यक्ति हैं। कौन? Active Voice और टेंस। तो आखिर active Voice और passive Voice में डिफरेंस क्या है ये भी समझ लेते हैं। चलो, अब पूरे इंग्लिश में जो सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है, चेचिस होता है, जिस पे सेंटेंस बना होता है, कसा होता है, वो है एक सब्जेक्ट होता है, और ऑब्वियस सी बात है एक सब्जेक्ट होगा <coughs> मतलब कर्ता, हिंदी जो बिल्कुल हिंदी भाषी लोग हैं ना उनके लिए। फिर है वर्ब माने एक्शन, क्रिया, और फिर है ऑब्जेक्ट माने कर्म। सब्जेक्ट मतलब कर्ता जो किसी एक्शन को परफॉर्म करता है, किसी एक्शन को करता है, यस। और ऑब्जेक्ट मतलब जिसके ऊपर उस वो एक्शन की जाती है या जो उस एक्शन से प्रभावित होता है, ठीक। जैसे आई टीच इंग्लिश, देखो एक सेंटेंस से देखते हैं, आई टीच इंग्लिश, पढ़ाने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं। प्रोसेस पढ़ाना है, किसके ऊपर हो रही है, कौन अफेक्ट हो रहा है? इंग्लिश। तो आई सब्जेक्ट है, टीच वर्ब है और इंग्लिश ऑब्जेक्ट है। और एग्जाम्पल लेते हैं, I teach you, I teach you. यहां पर आई सब्जेक्ट पढ़ाने वाला, teach is a verb, you <coughs> मतलब आप ऑब्जेक्ट हैं। हालांकि शायद पढ़ाने का आप पे कोई असर हो रहा नहीं है, कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, आप वैसे के वैसे ही हैं, पर नियम कानून के हिसाब से तो यही हो रहा है ना कि पढ़ा मैं रहा हूं, प्रोसेस पढ़ाने की हो रही है, आपके ऊपर हो रही है, कुछ के तो ऊपर से ही निकल जा रही है, है ना। ऐसा उचक उचक के भी लोग पकड़ नहीं पा रहे हैं शायद, क्योंकि मामला ही passive Voice का है। अरे टेंस ही समझ नहीं आया अपने को आज तक, पूरा जीवन बीत गया टेंस पढ़ के, आज पढ़े फिर गायब, फिर पढ़े फिर गायब। कुछ ने तो तीन तीन चार चार महीने टेंस पढ़े फिर भी गायब। बहुत बढ़िया। तो ये तो समझ में आ गया कि सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट ये किसी भी सेंटेंस का एक फ्रेम होता है, चेचिस होता है, जिसपे सेंटेंस कसा होता है। चलो आगे बढ़ाते हैं। Active Voice में क्या होता है, हम सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देते हैं, इस कर्ता को इंपॉर्टेंस देते हैं, जो काम कर रहा है, जो परफॉर्मर है, जो डूअर है, जो करता है, उसको इंपॉर्टेंस देते हैं, महत्व देते हैं, उसको सेंट्रल फिगर रखकर सेंटेंस बनाया जाता है, उसके आसपास सारी चीज़ें घूमती हैं, तो उसको कहते हैं Active Voice. और Passive Voice में क्या करते हैं, वही इंपॉर्टेंस किसको दे देते हैं, ऑब्जेक्ट को दे देते हैं। हिंदी में कहते हैं कर्म, जो उस काम से प्रभावित होता है, जिसके ऊपर वो काम किया जाता है, वो हो गया ऑब्जेक्ट, और उसको अगर इंपॉर्टेंस दिया तो वो हो जाता है passive Voice. ये क्लियर आया क्या कि Active Voice में सब्जेक्ट को, <coughs> अरे Active Voice मैंने टेंस बताया था ना, घर का नाम है टेंस, में सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देते हैं और Passive Voice में ऑब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देते हैं। चलो ये भी समझ लिया। आ रहा है कि ऊपर से जा रहा है? थोड़ा बहुत ही आ रहा है, है ना, क्योंकि एकदम से तो आ ही नहीं सकता ना, औकात ही नहीं अपनी इतनी कि एकदम से फटाफट समझ जाए अपन। हाँ, पिक्चर देखने जाते हैं सब समझ में आता है, बाकी सब कुछ समझ में आता है, पढ़ने लिखने में ही गड़बड़ है थोड़ी सी। अब देखो उन्होंने सेंटेंस लिख के दिया कि आई प्ले फुटबॉल, तो आई यहाँ पर क्या है, सब्जेक्ट है। यस, यहाँ लिखा football is played by me, football यहाँ पर क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये वाला सेंटेंस Active Voice में है और ये वाला Passive Voice में है।
क्योंकि यहां पर सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दिया है और यहां पर ऑब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस दिया है, यही मामला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपने ये पक्के में रटा होगा कि वो आई का मी हो जाता है, है ना, जैसे हमने लिखा था ना आई प्ले फुटबॉल, फिर लिखा फुटबॉल इज प्लेड बाय, अब हो गया ये मी। तो ये मी क्यों हुआ? क्योंकि यहां लिखा था आई, तो आई का क्या हो जाता है, मी हो जाता है। ऐसे ही यू अगर लिखा होता तो क्या होता, <coughs> यू हो जाता। अगर वी लिखा होता तो क्या होता, अस हो जाता। ही का हिम लिखना होता है, शी हर, दे का देम, इट का इट। ये स्कूल में हमने अच्छा खासा घोटा था, रटा था, लेकिन अभी समझो ये सब्जेक्ट वाला मामला रहता है। पीछे जाके जब हम लिखते हैं इसको तो ये थोड़ा ऑब्जेक्टिव केस में चला जाता है। आई का मी, यू का यू, वी का अस, ही का हिम, शी का हर, दे का देम और इट का इट। यस, चलो और देखते हैं। अब Passive Voice में वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है, जैसे गॉन का, डन का, स्पोकन का या फिनिश्ड एटसेट्रा। ऐसे हजारों वर्ब्स हैं, उन सब के थर्ड फॉर्म है, उसी का यूज Passive Voice में किया जाता है। जागो सो मत, क्या सोचने लग जाते हो बीच बीच में, ध्यान किधर भटक जाता है। पिक्चर इधर चल रही है, सलमान खान इधर खड़ा हुआ है, है ना, सारे नौटंकी इधर हो रही है और आप किधर, इधर आओ वापस। अच्छा कोई पूछ रहा है हीरोइन कहाँ है, लाएंगे लाएंगे, हीरोइन को भी लाएंगे, शांति रखो पहले, इधर तो देख लो हीरोइन कहाँ है, आगे पढ़ो रे। देखो <coughs> Active Voice और Passive Voice में इंपॉर्टेंस का डिफरेंस है। यहाँ इंपॉर्टेंस किसको दिया जाता है, सब्जेक्ट को दिया जाता है। Passive Voice में इंपॉर्टेंस ऑब्जेक्ट को दिया जाता है। ये तो घुट गई ना बात, एकदम पक्के में आ गई समझ में, वेरी गुड। अब ये active voice और Passive Voice का जो मामला है, तो ये कह रहे हैं कि साहब आखिर Passive Voice क्यों बनाने पड़े, क्या टेंस से काम नहीं चल पा रहा था, क्योंकि देखो हमें ऐसा लगता है कि सारे के सारे सेंटेंसेस टेंस में बनाए जा सकते हैं, बन सकते हैं, है ना। लेकिन कई बार क्या होता है, हमें ऑब्जेक्ट पर जोर देकर ही सेंटेंस बनाना पड़ता है, ऑब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देकर ही सेंटेंस बनाना पड़ता है, तभी वो मीनिंगफुल बनता है। कैसा बनता है? मीनिंगफुल होता है। जैसे लैंग्वेजेस की बात चल रही है कि कौन सी लैंग्वेज दुनिया में बोली जाती है, कौन सी ज़्यादा, कौन सी लैंग्वेज कहाँ बोली जाती है, इसे लैंग्वेज के बारे में बात, बोलने वाले की बात नहीं हो रही है, लैंग्वेज की बात हो रही है। तो किसी ने कहा कि English is spoken all over the world, English पूरी दुनिया में बोली जाती है। कौन बोलता है इंपॉर्टेंट नहीं है, <coughs> क्या इंपॉर्टेंट है? इंग्लिश बोली जाती है पूरी दुनिया में। अब अगर इसी सेंटेंस को आप लोगों पे ले जाएं कि लोग इंग्लिश बोलते हैं, तो वो फील चला जाएगा, वो सेंस चला जाएगा। देखो यहां बोला people speak English all over the world, जबकि हमें बोलना था इंग्लिश बोली जाती है पूरी दुनिया में। यस, वेरी गुड। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक तो passive Voice का नाम passive Voice क्यों पड़ा है ये भी समझ लो, क्योंकि क्या होता है, देखो यहां हम समझते हैं इसको। क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है <coughs> वो passive Voice में पीछे जाकर पैसिव हो जाता है, निष्क्रिय हो जाता है, थोड़ा क्या हो जाता है, थोड़ा डल पड़ जाता है। देखो समझते हैं इस सेंटेंस को। आई प्ले फुटबॉल में यहाँ आई एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है कि मैं फुटबॉल खेलता हूँ, यस। और सेकंड सेंटेंस में football is played by me, देखो खेली तो फुटबॉल उसी के द्वारा जाती है, लेकिन इंपॉर्टेंस कम हो गया है, वो पैसिव में चला गया है, है ना। पैसिव का मतलब होता है निष्क्रिय, उदासीन। तो active voice में, टेंस में जो कर्ता होता है वो एक्टिव होता है, उसको इंपॉर्टेंस दिया जाता है। और passive Voice में इंपॉर्टेंस किसको दे दिया? ऑब्जेक्ट को दे दिया। तो सब्जेक्ट पीछे जाकर क्या हो गया, थोड़ा डल हो गया, निष्क्रिय हो गया, थोड़ा लेस इंपॉर्टेंट हो गया। कहाँ चला गया? पैसिव में चला गया। इसलिए passive Voice का नाम passive Voice रख दिया है। अरे समझो रे, काम की चीज है। और आगे चलते हैं। ये हमने देख लिया था, ये भी हो गया था, इंपॉर्टेंस का डिफरेंस है, हाँ ये भी हमने देखा। अब स्कूल्स में या कुछ लोगों ने इस तरह से पढ़ा होता है कि अगर किसी सेंटेंस में बाय लग जाए तो समझ लेना वो passive Voice है। अब रटवाने घुटवाने वाले तो कैसे भी घुटवा सकते हैं, ऐसे ही घुटवाया कि अगर, हाँ आपने भी स्कूल में ऐसे ही सीखा होगा, कैसे कि बाय लिखा है ना मतलब passive Voice है, football is played by me, तो बाय मी मतलब पैसिव। अरे घोटो मत रे, समझो, है ना, बिना बाय के भी सेंटेंस passive Voice में रह सकता है। किसमें? Passive Voice में। यस, अब कैसे रहता है देखो, फुटबॉल इज प्लेड, इधर बाय नहीं लिखा है, पर ये सेंटेंस passive Voice है। क्यों है? क्योंकि फुटबॉल ऑब्जेक्ट है, हमने ऑब्जेक्ट पर जोड़ दिया, प्लेड वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा दिया। अब कौन खेलता हमने बताया ही नहीं, जरूरत नहीं है, है ना? क्योंकि देखो दो तरह से मामला हो जाता है उसमें। अच्छा, इसी सेंटेंस को मैं थोड़ा और एलिबरेट कर देता हूं तो आपको और समझ में आएगा। देखो तो फुटबॉल इज प्लेड, <coughs> या इसी सेंटेंस को और थोड़ा लंबा लिख लें कि football is played all over the world, football खेली जाती है पूरी दुनिया में, है ना। अभी भी हमने यहाँ बाय नहीं लगाया, लेकिन दोनों ही सेंटेंस passive Voice में है। तो फिर हम बाय कब हटा देते हैं, कब बाय का यूज नहीं किया जाता? जब सब्जेक्ट वेल नोन होता है, हमें अच्छे से पता है कि काम कौन करता है, या जब सब्जेक्ट अननोन होता है, पता ही ना हो कि काम कौन करता है। सेंटेंसेस हैं क्या? यस हैं, चलो समझ लेते हैं। देखो, books are written in many languages, किताबें कई भाषाओं में लिखी जाती हैं। अब ऐसा लिखूं कि बाय राइटर्स, बाय ऑथर्स, अरे ग गधा भी समझता है कि किताब तो राइटर ही लिखेगा ना। यस, अब आप ऐसा बोलोगे class is taken by teacher, तो टीचर तो क्लास ले ही नहीं सकता ना, क्लास लेने के लिए आपको टीचर होना पड़ेगा। तो ऐसा मामला है। Room is cleaned every day, अब रूम साफ किया जाता है रोज, कौन करता है? कलेक्टर आता है रूम साफ करने। अरे जो मेड है, जो सर्वेंट है, वही रूम साफ, तो वी नो, अच्छे से पता है कि काम कौन करता है, या हमें मतलब ही ना हो कि वो काम कौन करता है। जैसे Olympic games are organised every fourth year, हर चौथे साल ओलंपिक गेम्स ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। या movies are released every Friday, कौन रिलीज करता है उससे हमें मतलब नहीं, हमें तो पिक्चर देखने से मतलब है। बिना पिक्चर देखे हमारा जीवन व्यर्थ लगता है, अर्थहीन लगता है, समझ नहीं आता कि हम धरती पर क्यों आए हैं अगर हम पिक्चर ना देख पाए तो, मूवीज ना देख पाए तो, है ना। अब तो वेब सीरीज का ज़माना है, उनको देखे बगैर तो सांस रुक जाती है, डाइजेशन रुक जाता है, धड़कने धड़कना बंद हो जाती हैं अगर हम वेब सीरीज एक बार में न निपटा लें सारी तो। निपटाओ, बाद में समझ में आएगा बेटा, है ना, कि इस ब्रेन को आपने कितना पोल्यूट कर लिया है, इसको कितना प्रदूषित किया है। इस दुनिया में अगर सबसे प्रदूषित चीज कोई है तो आपका ब्रेन है। आपका मतलब हमारा सबका सबसे पोल्यूटेड चीज दुनिया में अगर कुछ है तो दैट इज योर ब्रेन। आगे बढ़ते हैं। हाँ, यहां हमने पिछली क्लास रोकी थी ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव वर्ब। अब समझ लो पहली और आखिरी बार। देखो, ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब्स होती हैं जिन्हें कंप्लीट मीनिंग के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है। मतलब वर्ब लिखी है, जैसे यहां लिखा है I play, he eats, they do.
हेलो, कंप्लीट मीनिंग के लिए ऑब्जेक्ट लगेगा। तो ये जो आई प्ले लिखा है ना, ये अधूरा सा सेंटेंस है, इसके आगे आपको लिखना पड़ेगा कि आई प्ले फुटबॉल, तब ये कंप्लीट मीनिंग देगा। मतलब प्ले एक ऐसी वर्ब है जिसको ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है। I eat mango, without mango, without chocolate, without banana, without pizza, without burger, ये ईट जो है वो कंप्लीट मीनिंग नहीं दे पाएगा। ऐसे ही दे डू है ना, देयर वर्क या जो भी आगे लिखेंगे, तो ये विदाउट ऑब्जेक्ट ये जो वर्ब्स हैं, कौन सी प्ले, ईट, डू या इस तरह की हजारों वर्ब्स, वो ट्रांजिटिव वर्ब्स कहलाती हैं। अरे हिंदी में इसका नाम बहुत बढ़िया है रे, हिंदी में इसका नाम है सकर्मक क्रिया। हिंदी को भले हमने छोड़ दिया है, है ना, फिर से पकड़ना ही पड़ेगा क्योंकि वो बहुत ही प्योर, परफेक्ट और शुद्ध है। देखो सकर्मक, स का मतलब होता है विथ। अरे शादी का कार्ड आता है ना किसी का, इनविटेशन कार्ड, सबसे पहले क्या देखते हो? सबसे पहले देखते हो कि डेट क्या है, मतलब प्रीति भोज कहाँ रखा है, है ना, मतलब वो जो बुफे सिस्टम है वो कहाँ है, यस। और फिर ये देखते हो कि सपरिवार बुलाया है कि नहीं बुलाया है। स मतलब विथ, तो सकर्म, कर्म मतलब ऑब्जेक्ट। तो ऐसी क्रिया जो सकर्म आती है, कर्म के साथ आती है, विथ ऑब्जेक्ट आती है, उसके बिना कंप्लीट मीनिंग नहीं दे पाती, उसको बोलते हैं ट्रांजिटिव वर्ब। अब तो समझ जाया करो रे। और इंट्रांजिटिव वर्ब क्या है? वो वर्ब्स होती है जिन्हें कंप्लीट मीनिंग के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती है। जैसे आई स्माइल, इसके आगे किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। या ही लाफ्स, यहां भी नहीं है। दे रन, अरे मतलब ऐसी वर्ब जो बिना ऑब्जेक्ट के भी कंप्लीट मीनिंग दे रही हैं वो इंट्रांजिटिव वर्ब हैं। तो इतनी रामायण इसलिए गाई गई ताकि हम आपको ये समझा सकें क्या कि इंट्रांजिटिव वर्ब के पैसिव नहीं बनाए जाते क्योंकि उसमें ऑब्जेक्ट ही नहीं होता है। ट्रांजिटिव वर्ब के पैसिव बन सकते हैं क्योंकि उनमें ऑब्जेक्ट कंपलसरीली होता है। और passive Voice बनाने की पहली शर्त यही है कि ऑब्जेक्ट शुरू में आना चाहिए। वेरी गुड। अब आ गई बात प्रीपोजिशन की। कुछ लोगों का पेट दुखने लगेगा, बोले सर टॉपिक तो पैसिव का चल रहा है, प्रीपोजिशन कैसी आई? बेटा प्रीपोजिशन हर जगह आ जाती है, है ना। तो यदि सेंटेंस में प्रीपोजिशन हो <coughs> तो प्रीपोजिशन के पहले वाले पार्ट का ही पैसिव बनता है।
मतलब प्रेपोजिशन क्या करती है, सेंटेंस को ब्रेक करती है। समझो, देखो क्या लिखा है, we make butter from milk. तो वी मेक बटर में वी सब्जेक्ट है, मेक वर्ब है, बटर ऑब्जेक्ट है। हमारा काम हो गया, पैसिव इसी से बनता है। फ्रॉम मिल्क अलग से चलेगा साथ में, तो butter is made from milk, ये देखो लिखा हुआ आ गया है ना, butter is made by us from milk या butter is made from milk by us. तो फ्रॉम मिल्क हम यहां अलग से लिखेंगे साथ में, butter is made from milk by us, है ना, दोनों तरह से लिखा जा सकता है। तो जहां प्रेपोजिशन आ जाए वहां से सेंटेंस ब्रेक हो जाता है। They read books for knowledge, है ना, यहां से ये ब्रेक हो जाएगा, books are read for knowledge. अब बात आ गई कि passive Voice में सेंटेंस फॉर्मेशन किस तरह किया जाता है। गाड़ी अटकती तो वहीं आकर है कि passive Voice में सेंटेंस कैसे बनता है। ये थर्ड फॉर्म आ जाता है, कभी इज एम आर लगता है, कभी बीइंग लगता है, हाँ, कभी बीन लग जाता है, लगता है ना। हाँ, passive Voice में बहुत गड़बड़ होती है, इज एम आर आ जाता है, कभी कभी वॉज वर भी लिखा होता है, यस होता है ना। फिर कभी कभी हैज होता है, हैड होता है, हैव होता है। और जो कंफ्यूजिंग वाला मामला है ना, कंफ्यूजन वाला, वो होता है बीन लिखा होता है, बीइंग लिखा होता है, और इन सब के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म तो दहेज में आया ही हुआ है, वो तो लगा ही रहता है। तो फॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस किस तरह से होगा उसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। पहले समझ तो जाओ क्या कि passive Voice क्या है, क्यों यूज किया जाता है, passive Voice का नाम passive Voice क्यों रखा, टेंस से क्या काम नहीं चल पा रहा था, क्यों passive Voice बनाने पड़े। अगर ये वीडियो, ये क्लास आपने बहुत मन से ध्यान से अटेंड की है, बिना किसी और को ध्यान में लाए, इधर ही ध्यान दिया अगर होगा, क्योंकि ध्यान देने से ही ध्यान रहता है, तो आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। आज के लिए इतना काफ़ी है, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट क्लास में। वेट कीजिए, इंतज़ार कीजिए। Thank you very much.